Hi guys, welcome back to my channel. अच्छा, आप एक बात बताओ, अगर आपकी बॉडी की जो पार्ट है वो मोटी हो जाती है तो आप उसके लिए क्या करते हो? आप एक्सरसाइज करते हो और उसे शेप में लाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते रहते हो। लेकिन अगर आपको मैं ये बता दूँ कि आपकी बॉडी चुटकियों में कैसे टोन्ड हो जाएगी और जैसा आप शेप चाहते हो वैसे आपकी बॉडी हो जाएगी, तो आपको कैसा लगेगा? सुनने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये बिल्कुल रियलिटी है। आज मैं आप लोगों के साथ एक ड्रिंक शेयर करूंगी। अगर आप उसे रेगुलर सात से आठ दिनों तक पीते हो तो आपकी जो बॉडी का वेट है, आपकी बॉडी जो मसल, जैसे कि आपकी थाई, आपकी बेली, आपकी बैक एरिया में बहुत ही ज़्यादा मसल्स जमा हो जाती है, तो उसे ये मक्खन की तरह पिघला देगी। तो आपको ये वाला ड्रिंक लेना है रेगुलर, यही इस ड्रिंक का कंडीशन है। उसके बाद जब आप ये ड्रिंक लोगे तो आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिख जाएगा, लेकिन उसके लिए भी आपको थोड़े बहुत एक्सरसाइजेज करने पड़ेंगे और हल्के फुल्के। आपको बहुत ही बड़ा जिमिंग नहीं करना पड़ेगा, डाइटिंग नहीं करनी पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ इसी ड्रिंक से आपकी बॉडी की weight loss हो जाएगी। तो ये वाला ड्रिंक फ्रेंड्स मैंने बता, बनाया हुआ है flaxseeds यानी अलसी के बीज से, और ये बीज आपको किसी भी किराने के स्टोर में या फिर कहीं से भी आप इसे इजीली परचेज कर सकते हो और इसका कॉस्ट काफ़ी कम है, इसे कोई भी परचेज कर सकता है। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको ब्राउन वाला flaxseed लेना है, क्योंकि flaxseed दो टाइप के होते हैं, एक ब्राउन और एक वाइट। उसके बाद आपको इस साबुत flaxseed को अच्छे तरीके से भून लेना है और उसे ग्राइंडर में ग्राइंड करके जिस तरीके का मैंने पाउडर बनाया हुआ है उस तरीके का आपको पाउडर बना लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप साबुत अलसी के बीज को कंज्यूम करते हो तो उस कंडीशन में वो आपके बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी, क्योंकि आपके इंटेस्टाइन में इतना पावर नहीं होता है कि उस बीज को वो तोड़ सके, क्योंकि अलसी का बीज काफ़ी छोटा होता है। तो इससे अच्छा होगा कि आप इसे थोड़ा सा पाउडर कर लो, तो ये आपकी बॉडी में बहुत ईजिली एब्जॉर्ब हो जाएगी और आप पे अच्छा इफ़ेक्ट भी दिखाएगी। तो जब आप इसे अच्छे तरीके से पाउडर बना लो तो इसे आपको एयर टाइट कंटेनर में रखना है और किसी भी डार्क प्लेस पे रखना है, क्योंकि अलसी के बीज में तेल की मात्रा बहुत होती है। अगर आप इसे धूप वगैरह में रखोगे तो अलसी के बीज की तेल उससे अलग हो जाएगी। तो ये बात हुई कि आपको कैसे स्टोर करना है। जो flaxseed होती है वो बहुत सारे न्यूट्रिशन के साथ लोडेड होती है और ये बहुत ही पुराना एक क्रॉप है जो कि आपको बहुत ही ईजिली मार्केट में अवेलेबल भी हो जाएगी। तो अगर आप इसका एक चम्मच, एक टेबल स्पून अपने आप को देते हो तो आपके बॉडी में fibre, fatty acid, omega three जितने भी प्रकार के न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो आपकी बॉडी में आ जाएगी। तो आपको एक ग्लास पानी लेना है, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ एक टेबलस्पून अलसी के बीज को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे आपको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, क्योंकि जो भी सॉल्यूबल इसमें कंटेंट है वो सॉल्यूबल हो जाए और जो अनसॉल्यूबल कंटेंट है वो थोड़ा अनसॉल्यूबल हो जाए। फ्रेंड्स, अगर आप फ़िश नहीं खाते हो, आप वेजिटेरियन हो, तो उसका जो सेकेंडरी ऑप्शन है वो अलसी का बीज ही है, क्योंकि दो ही चीज़ में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है, एक मछली में और जो दूसरा होता है वो आपके फ्लैक्सीड में। तो आप अगर वेजिटेरियन हो तो इससे अच्छा ऑप्शन आपके लिए कुछ हो ही नहीं सकता है। अगर आप इसे इंटेक करते हो तो आपकी बॉडी की कोलेस्ट्रॉल कम होगी, अगर आपको हार्ट की प्रॉब्लम है तो उससे छुटकारा मिलेगा, अगर आपको कैंसर की प्रॉब्लम है, किसी भी प्रकार की कैंसर हो, स्किन हो, कोलोन हो, ब्रेस्ट हो, जो भी कैंसर है वो बहुत ही ईजिली इससे कम हो जाएगी। और अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है वो भी बहुत ईजिली कंट्रोल में आ जाती है। flaxseeds को आप किसी भी चीज़ में मिक्स करके खा सकते हो, लाइक अ कुकी, मफिन या फिर योगर्ट में, लेकिन जब आप इसे पानी में डिज़ोल्व करके पीते हो तो बॉडी बहुत ही ईजिली flaxseed के बेनिफिट्स को ऑब्जर्व कर लेती है।
ये तो ड्रिंक करेगी आपकी बॉडी पे फुल वर्क, लेकिन इसके अलावा भी आपको कुछ हल्के फुल्के एक्सरसाइज करने हैं और इस ड्रिंक को आपको खाली पेट लेना है, तभी आपको इसका अच्छा वाला रिजल्ट मिल पाएगा। एक्चुअली में क्या होता है फ्रेंड्स, जो flaxseeds होती है वो हमारे पेट को, हमारी tummy को बहुत ही देर तक फुल रखती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में कोई एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं जाता है। तो अगर आप इस ड्रिंक को लेते हो प्रॉपर तरीके से दिन भर में एक बार, जैसे मैं आपको बता रही हूँ वैसे लेते हो, तो आपको अच्छा खासा भूख नहीं लगेगा। जैसे कि आप अगर ब्रेकफास्ट करते हो तो ब्रेकफास्ट के बाद आपको सीधे लंच में ही भूख लगेगा, बीच में जो थोड़ा बहुत भूख लग जाता है वो नहीं लगेगा। अगर आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं जाएगी तो उस कंडीशन में आपकी बॉडी में कोई भी वेट नहीं चढ़ेगा। अगर आप अपने वेट को लॉस करने के लिए हर तरीका को ट्राई कर चुके हैं और आप थक के हार के बैठ चुके हैं, तो ये वाला ड्रिंक सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है। इसे आपको सिर्फ रेगुलर पीना है और मैं गारंटी करती हूँ कि आपका weight loss जल्दी से जल्दी होगा। तो ये था फ्रेंड्स आज का मेरा एक बेहतरीन एपिसोड। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो Milti hu आप लोगों के साथ एक और नए बेहतरीन एपिसोड में। तब तक खुद से प्यार करें, अपना ख्याल रखें। Thanks for watching video friends, till then bye bye.